नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आसी देरिया आसी देरिया यूटूब चैनल में आपका स्वागत है यदि आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको अगले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेगी आज हम बात करेंगे गलेज कंपनी के एक बहुतरीन प्रडेट जिस प्रडेट का नाम है गेलवे नौनी जूस कंसेंट्रेट गेलवेदा नौनी जूस, कंसेंट्रेट नौनी से मिलने वाली सभी लाप प्रदान करता है बहतर स्वास्त, दक्षता, जादा उर्जा और तनाव से रहत प्रदान करने के लिए इसमें अश्वगंदा और कोकम भी मिलाया गया है करीब 150 से भी अधिक, पोसक कत्व शिभरपूर नौनी के फल में एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी बेक्टिरियल और एंटी इंप्लमेंटरी जैसे अदबुद, मेडिकेटिट गुड होते हैं इसमें एंजाइम, एलकलाइट्स के साथ, मल्टी विटामिन्स और केलिसियम, पोटेशियम, आईरन, फास्पोरस जैसे खनीस पदात भी मौझूद है नौनी को खास तोर पर सरीर में एक्स्टरो नौनीन लेवल्स बढ़ने के लिए जाना जाता है नौनी सेल्स और टीस्यू में नई उर्जा भर देता है और सरीर की इम्मुनिटी में सुधार लाने का काम करता है मुक्ह तत्व और आईरवेदिक ग्रंथों के अनुसार उनके लाब कोकम एंटी आक्सिडेंट से भरपूर होता है इसे पारंपरिक तोर पर अमलता अपच और गैस्ट्रिक जैसे समस्याओं में राहत पाने के लिए इस्तमाल किया जाता है अस्वगंधा यहां तनाव दूर करने के लिए बहतर एड़पोटोजैनिक आईरवेदिक आसिदियों में से एक है यहां कई तरह स्वास्त लाब पहुंचाता है यहां गबराट और तनाव को कम करता है इसे आप यूज कैसे करेंगे खाने से 30 मिनट पहले खाली पेट लें या चिकिशक के परामस अनुसारी से आप ले सकते हैं बहतर परिणाम के लिए 6 से 12 महा तक रोजाना दिन में दो बार लें 6 साल से अधिक उम्रे के बच्चों को उप्रोप्त खुराक की आधी मातरा दें पूरे दिन परियाप्त मातरा में पानी पीएं इस्तमाल करने से पहले बोतल को अच्छी तरह हिलाएं इस्तमाल के बाद बोतल अच्छी तरह टाइड बंद रखें वा इसे हमेशा ठंडी सूकी और अंदेरी जगहाफ में रखें एक बार बोतल खूलने के बाद इसे रेफ्रीज रेटर में रखना जरूरी है और 30 दिनों के अंदर इस्तमाल कर लें पेचिस की सिकायत होने पर वा गर्वबती और बच्चों को इस्तानपन कराने वाली महिलाएं इसका सेवन ना करें सो दोस्तो आपको गेलेवे नौनी जूस कंसेंट्रीट के बारे में पूर्ण जानकारी मिली होगी सो थैंक्यू धन्यवाद